नमस्कार दोस्तों, एबी टेक चैनल पे आपका फिर से स्वागत है। तो आज हम बात करने वाले photopea. Photopea एक एडिटिंग सॉफ्टवेयर है। तो सबसे पहले मैं अपना क्रोम ओपन कर लेता हूँ। ब्राउजर, आप कोई भी ब्राउजर ओपन कर सकते हो। तो आपको करना क्या है, सिंपली वहाँ पे लिखना है P H O T O P E A, Photopea लिखना है और डॉट कॉम लिख देना है सिंपली। जैसे ही आप करोगे वैसे ही आपके पास ऐसे एक ऑप्शन खुल के आ जाएगा, जिस तरह से अभी नेटवर्क प्रॉब्लम है थोड़ा ये आ रहा है। तो देख सकते हैं इस तरह से आपको एक सरफेस दिखने को मिलेगा। तो photopea इस तरह से है। मैं इसको लाइट मोड में करके दिखा देता हूँ आपको। तो आप देख सकते हैं व्हाइट थीम में कितना अच्छा लग रहा है। देखो इसको मैं आपको जूम करके दिखा सकता हूँ सारे टूल। तो इस तरह से देख सकते हैं आप, इसमें अनलिमिटेड टूल है, इतने सारे टूल बार है इसमें, टाइटल बार। तो आप इनको यूज़ कर सकते हैं जैसे कि एक कंप्यूटर में होता है। तो दोस्तों ये मेरा फ़ोन है, देख सकते हैं आप, इतने आपको ऊपर यहाँ पे सारी चीज़ें दिखाई दे रही होगी, टाइम, बैटरी परसेंटेज एटसेट्रा। तो देख सकते हैं आप यहाँ पे न्यू प्रोजेक्ट क्लिक कर सकते हो। उसके बाद आपको इससे भी ज़्यादा टूल देखने को मिल सकते हैं। तो आपको यहाँ पे थंबनेल के लिए एडिट करना हो या कुछ भी एडिट करना हो तो आप यहाँ से आसानी से कर सकते हैं। इसी तरह से आप इसको अपने फ़ोन में भी इंस्टॉल कर सकते हो। यहाँ पे क्रिएट के ऑप्शन पे क्लिक करना है, वैसे ही आपका क्रिएट हो जाएगा। जैसे आप सारा चीज़ें कंप्यूटर में करते हो वैसे ही इसको यहाँ पे भी यूज़ कर सकते हो। तो देख सकते हैं यहाँ पे इसको जूम आउट जूम इन कर रहा हूँ मैं, देख सकते हैं आप लेयर लॉक हो चुकी है। ये इसके सारे ऑप्शन आप देख सकते हैं यहाँ पे। इसी तरह से आप जितने भी ऑप्शन देख रहे हैं इसको मैं अब इंस्टॉल करके इस इंस्टॉल बाद में बताऊंगा कैसे करते हैं इंस्टॉल। उससे पहले हम देख लेते हैं कि इसको फ़ोन में किस तरह से व्यू आता है। तो ये एप्लीकेशन है फ़ोन की, मैंने आपको एकदम स्विच करके दिखा दिया वेबसाइट से फ़ोन होम पर। तो इस तरह से देख सकते हैं आप यहाँ पे देखिए न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करते हैं और कोई इमेज मैं यहाँ से चूज़ कर लेता हूँ, जैसे कि ये है और यहाँ पे क्रिएट। ऐसा ही सेम इंटरफेस वहाँ पे वेबसाइट पे भी था, पर आप उसको वेबसाइट के थ्रू यूज़ कर सकते हैं। ये ऑफलाइन है, अगर आपको वेबसाइट वाला ऑफलाइन करना है तो आप उसका टैब में सेलेक्ट करके उसको सेव करके रख लीजिए। उसके बाद आपको वहाँ से नेट ऑफ कर देना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो इस तरह का ये हमारा प्रोजेक्ट है। और इसके बाद आपको दिखा दूँ मैं, ऑटो रोटेट ऑन करोगे आप तो इस तरह से देख सकते हैं आप कि इसको हम लैंडस्केप मोड में भी यूज़ कर सकते हैं और पोर्ट्रेट में भी। तो आपका जो इस तरह का है यहाँ पे आपकी फ़ोटो आ जाएगी। और यहाँ पे एडिटिंग टूल काफ़ी दिए हुए हैं, देख सकते हैं आप यहाँ इन पे क्लिक करके pen tool type, window filter, बहुत सारे फिल्टर है आपको दिए हुए यहाँ पे। आपको मैं थोड़ा सा दिखा देता हूँ। जैसे कंप्यूटर में एक फाइल ऑप्शन होती है तो ओपन विद कर सकते हैं आप कंट्रोल प्लस ओ। अगर आपको मैंने दूसरा कीबोर्ड, अगर आपको याद होगा तो मैंने बताया अपनी वीडियो में दूसरा कीबोर्ड आपको यहाँ पे काम आने वाला है। उसी प्रकार आपको अपनी यहाँ से कोई भी इमेज सेकंड प्रोजेक्ट सेव कर सकते हो या एडिट कर सकते हो। इसके बाद आप इसको एडिट करो, जो मर्जी करो, इस तरह से आप इसका यूज़ कर सकते हैं। अब बात है डाउनलोडिंग की, तो चलिए आगे वीडियो देखते हैं दोस्तों। तो देख लेते हैं जल्दी से कि हमें इस एपीके को कैसे डाउनलोड करना है। तो देखिए आपको यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में लिंक मिल जाएगा पिन किया हुआ, तो उस पर आपने क्लिक करना है सिंपली। जैसे कि A B tech Photopea mod A P K P, इस तरह का कुछ लिंक है, आपको इस पर क्लिक करना है। वहाँ पे ऐसे तो तीस सेकंड तक के लिए गिनती चलती है, लेकिन मैंने इसको रिड्यूस कर दिया है और सिंपली आपको मोड एपीके का सिर्फ एपीके ही एपीके मीडिया फायर पे लेके आया हूँ। तो आपको सिंपली यहाँ पे डाउनलोड बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही डाउनलोडिंग पे क्लिक करेंगे आपकी डाउनलोडिंग स्टार्ट हो जाएगी।
उसको एक्सेस कर देना है। उसके बाद जाना है आपने, जैसे ही आपका एपीके डाउनलोड हो जाएगा उसके बाद करना है उसको इंस्टॉल। तो खोलना है आपको फाइल मैनेजर, फाइल मैनेजर में आपको जाना है इंटरनल स्टोरेज में, और डाउनलोड में भी आप डायरेक्ट जा सकते हैं। तो जैसे ही हम डाउनलोड फोल्डर पे करते हैं क्लिक, तो यहाँ पे देख सकते हैं आप Photopea मोड एपीके हमारा डाउनलोड हो चुका है। सिंपली इस पर क्लिक करना है, उसके बाद इंस्टॉल कर देना है। जैसे ही आप इंस्टॉल करते हो ये अपने आप इंस्टॉल होने लग जाएगा। मतलब कि इसका मोड एपीके है, तो ध्यान रखिए कि इसमें आपको प्रीमियम यूजर होंगे। तो इसके बाद जैसे ही आपका ये पूरा हो जाएगा तो ओपन का ऑप्शन आएगा, आपने यहाँ पे ओपन पे क्लिक कर लेना है। जैसे मैंने इसको ओपन पे कर लिया है क्लिक, तो एकदम ओपन हो जाएगा। अगर आपके ऐसे ओपन नहीं होता तो आप इसको यहाँ पे ढूंढ सकते हो। तो ऐसे Photopea पे मैंने क्लिक कर लिया है। आपको इसका अल्टरनेट तरीका भी बताता हूँ मैं कि इस पर कैसे क्लिक करना है। यहाँ पे बहुत बड़ा क्रॉस दिखा होगा, इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हो तो आपकी ऐड साइड हट जाएगी। इस तरह से आपके ये ऑप्शन आएंगे। तो देख सकते हैं आप file, edit, layer, select, filter, view, window, more account, इस तरह से इसमें आपको शॉर्टकट की भी दिखाई देगी। तो न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करोगे जैसे ही आप, आपको इतना अच्छा इंटरफेस दिखाई देगा कि आपको कौन सी ये सिलेक्ट करना है, कौन सा रेशो और क्रिएट। इस तरह से आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। आशा है दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। तो आज की वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.